phronesis Investor Academy के इस ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Quant mutual fund के INVESTORS के लिए गुड न्यूज़ है। तो किसी भी म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर के लिए गुड न्यूज़ क्या हो सकता है? तो सबसे बड़ा गुड न्यूज़ होगा रिटर्न्स, क्योंकि हम रिटर्न्स के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं। जितना ज़्यादा रिटर्न आए उतना अच्छा है। किसी भी म्यूचुअल फंड स्कीम का रिटर्न किस पे डिपेंड करता है? तो देखिए ये थ्री पॉइंटर्स हैं, हमेशा ध्यान में रखें, मोस्टली यहीं पे रिटर्न डिपेंड करता है। नंबर वन है मार्केट ओवरऑल ना, large cap, mid cap, small cap के जो इंडाइसेस हैं, लाइक निफ्टी फिफ्टी कैसा कर रहा है परफॉर्मेंस, मिड कैप का इंडेक्स कैसा कर रहा है, स्मॉल कैप का इंडेक्स कैसा कर रहा है। अगर वो अच्छा करेगा तभी आप म्यूचुअल फंड स्कीम से अच्छे रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि मार्केट ना टेन ट्वेंटी परसेंट डाउन है और आपका म्यूचुअल फंड स्कीम 20-30% प्लस का रिटर्न दे रहा है, पॉजिटिव रिटर्न दे रहा है, ऐसा तो होता नहीं है। तो इसीलिए सबसे पहले मार्केट को देखना पड़ता है कि ओवरऑल मार्केट का रिटर्न कैसा है। उसके बाद सेकंड आपको देखना पड़ेगा कि वो फंड मैनेजर टीम जो उस स्कीम को मैनेज कर रहा है, फंड को मैनेज कर रहा है, उसका परफॉर्मेंस कैसा है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मार्केट तो बहुत अच्छा कर रहा है लेकिन कोई पर्टिकुलर स्कीम का परफॉर्मेंस बिल्कुल डाउन एंड आउट है, अच्छा नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे ऑफकोर्स सेकंड नंबर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो फंड मैनेजर का परफॉर्मेंस है, उसका परफॉर्मेंस कैसा है, ताकि मार्केट का जो भी रिटर्न आ रहा है वो ऐसे स्टॉक्स में अपना इन्वेस्टमेंट करें कि मार्केट के रिटर्न से भी ज़्यादा रिटर्न आपके लिए जनरेट करें। और नंबर थर्ड क्या होगा, expense ratio. क्योंकि देखिए expense ratio अगर ज़्यादा है तो जो भी रिटर्न जनरेट कर रहा है वो कम होकर आपके पास आएगा। तो expense ratio जितना कम हो उतना अच्छा है और लॉन्ग टर्म में तो इसका अच्छा खासा फ़र्क भी पड़ जाता है। तो ये थ्री पॉइंटर्स हैं, मार्केट रिटर्न, फंड मैनेजर जो भी है या फंड मैनेजमेंट टीम है उसका परफॉर्मेंस कैसा है, और थर्ड है expense ratio. तो quant mutual fund के केस में हम इन तीनों को चेक करेंगे और फाइनली ऑफकोर्स हमें पता चलेगा कि गुड न्यूज़ क्या है। लेकिन देखिए यहाँ पे इन सारे डिटेल्स के बाद मैं आपको फोर पॉइंटर्स और बताने जा रहा हूँ quant mutual funds के बारे में। तो अगर आपने अपना यहाँ इन्वेस्टमेंट किया है या फिर प्लान कर रहे हैं करने के लिए, तो इन ऑल फोर पॉइंटर्स को आप अच्छी तरह से समझ लें, क्योंकि हमारा हार्ड अर्न मनी है। तो जब भी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें पूरी जानकारी होनी चाहिए, ताकि बाद में ऐसा ना हो कि अरे ये तो मुझे पता ही नहीं था, पहले पता होता तो शायद मैं इन्वेस्टमेंट करता या ना करता। इस तरह के क्वेरीज या कंफ्यूजन बाद में आपको नहीं होना चाहिए। तो इन फोर पॉइंटर्स को भी आप अच्छी तरह से समझ लें। वीडियो को वॉच करने के दौरान किसी तरह का वैल्यू एडिशन हो तो जरूर लाइक एंड शेयर करें, और अगर पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट रिटर्न्स का ना, निफ्टी का रिटर्न किस तरह का आया है। तो लास्ट वन ईयर का अगर आप निफ्टी फिफ्टी का रिटर्न देखें तो अबाउट 24% के आसपास का रिटर्न है। लार्ज कैप के लिए इतना रिटर्न बहुत ज़्यादा होता है। मिड कैप का रिटर्न कैसा है, तो निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स का अगर रिटर्न देखेंगे तो वो 53 के आसपास है और स्मॉल कैप का रिटर्न, निफ्टी स्मॉल कैप 250 का इंडेक्स का रिटर्न लास्ट वन ईयर का आया है 57%। तो यस, मार्केट का रिटर्न तो बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे आप सेकंड देखते हैं फंड मैनेजमेंट टीम या फंड मैनेजर्स कैसा काम कर रहे हैं, quant के फंड मैनेजर्स। तो उसके लिए quant के जितने भी schemes हैं, यहाँ पे मैं इक्विटी schemes को इंक्लूड कर रहा हूँ। इक्विटी में डाइवर्सिफाइड और सेक्टर थीमेटिक फंड्स के भी डिटेल्स आपको दूंगा, साथ ही कुछ हाइब्रिड फंड्स के भी डिटेल्स दूंगा। वहाँ पे देखते हैं कि इन फंड्स का बेंचमार्क के मुकाबले परफॉर्मेंस कैसा रहा है। अगर बेंचमार्क को बीट कर पा रहे हैं तो बिल्कुल बोल सकते हैं कि फंड मैनेजर्स अपना काम अच्छी तरह से कर रहे हैं।
यहाँ पे आप quant mutual funds का लेटेस्ट परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। Last one year, three year, five year और टेन ईयर के डायरेक्ट प्लान का सी ए जी आर रिटर्न्स और साथ ही बेंचमार्क का रिटर्न्स भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने देखिए बेंचमार्क भी दिया है ताकि आप समझ सके कि इन फंड्स का बेंचमार्क क्या है। जब भी आप किसी भी फंड का परफॉर्मेंस चेक करें तो स्टैंड अलोन रिटर्न्स नहीं देखें, उसका कोई मतलब नहीं है। आपको हमेशा बेंचमार्क से रिटर्न कंपेयर करना है कि बेंचमार्क के मुकाबले कैसा रिटर्न है। देखिए यहाँ पे लास्ट वन ईयर का बेंचमार्क से कंपेयर करें, लास्ट थ्री इयर्स का कंपेयर करें, लास्ट फाइव ईयर का कंपेयर करें, लास्ट टेन ईयर्स का कंपेयर करें। तो वैसे फंड्स को हम अच्छा मानते हैं, एक्टिवली मैनेज्ड फंड्स को, जो कि ज़्यादातर होराइजन्स में अपने बेंचमार्क को बीट करें। ज़्यादातर मैं बोल रहा हूँ, सारे होराइजन्स में ज़रूरी नहीं है, कभी-कभी थोड़ा बहुत अंडर परफॉर्मेंस आ सकता है, बट हाँ ज़्यादातर होराइजन्स में बीट करना चाहिए। यहाँ पे आपको कोई भी ऐसा फंड नहीं मिलेगा जो कि अपने बेंचमार्क को ज़्यादातर होराइजन्स में बीट नहीं कर पा रहा है। मतलब कि इन सारे ही फंड्स का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। लास्ट वन ईयर थ्री ईयर में देखें तो huge returns. Large cap relatively नया फंड है लेकिन बहुत अच्छा performance. Large and mid cap, flexi, active, mid cap, small cap, value fund, E L S S tax saver, focused fund, तो ये सारे डाइवर्सिफाइड फंड्स हैं यहाँ तक। और ये दो हाइब्रिड फंड्स हैं, इनका देखिए बेंचमार्क से आपको पता चल जाएगा कि दोनों ही हाइब्रिड है। तो एब्सोल्यूट फंड इनका एग्रेसिव हाइब्रिड है, मतलब इक्विटी का ज़्यादा एक्सपोजर होगा, इसका भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। Quant डायनेमिक एसेट एलोकेशन इनका मॉडरेट लेवल का होगा, यहाँ देखिए रिटर्न और भी ज़्यादा आया है। और नीचे आपको सेक्टर और थीमेटिक फंड्स मिल जाएंगे, तो यहाँ भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस वाइज तो बहुत अच्छा है, बेंचमार्क को बीट कर रहे हैं, मतलब फंड मैनेजर्स अपना काम अच्छी तरह से कर रहे हैं।
Quant के इक्विटी फंड्स का रिटर्न्स चेक करने के बाद आपको और कोई गुड न्यूज़ की शायद ज़रूरत नहीं हो, रिटर्न्स इतना ज़्यादा अच्छा आया है। बट एनी how मैं आपको एक गुड न्यूज़ देने जा रहा हूँ और वो हमारे थर्ड पॉइंट पे आएगा और वो है expense ratio फ्रंट पे good news. Quant mutual funds जितने भी schemes हैं उसमें से 11 schemes का जो expense ratio है वो अप टू 12% तक कम करने जा रहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई से। तो ये भी बड़ा न्यूज़ है। ऑलरेडी इतना ज़्यादा रिटर्न्स आ रहा है, उसमें से अगर expense ratio और भी कम कर दिया जाए तो रिटर्न्स और भी बढ़कर आएंगे। Expense ratio क्या होता है? तो देखिए फंड मैनेजर्स आपका पैसा मैनेज कर रहे हैं, फ्री का तो करेंगे नहीं, तो पैसे को मैनेज करने के लिए वो आपसे कुछ फी चार्ज करते हैं, उसे ही हम expense ratio बोलते हैं।
तो expense ratio में क्या-क्या इंक्लूड होगा? तो सेल्स एंड मार्केटिंग एक्सपेंसेस आएगा, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस आएगा, ट्रांजैक्शन कॉस्ट आएगा, इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट फी आएगा, कस्टोडियन फी, ऑडिट फी, ये सभी कुछ आता है। तो देखिए यहाँ पे कई बार आप लोगों का क्वेरी आता है ना कि expense ratio कब कटता है, कैसे कटता है, मतलब लोगों को पता ही नहीं चलता है कब कट गया। तो ये वो इसलिए पता नहीं चलता है क्योंकि जो expense ratio है वो जो भी म्यूचुअल फंड स्कीम का एनएवी है उसे डेली बेसिस पे कटता है। तो आप समझ सकते हैं डेली पॉइंट जीरो जीरो समथिंग कटता होगा, बहुत कम। आपका एनएवी डेली उसके कारण थोड़ा कम होता होगा। और ऑफकोर्स मार्केट ऊपर जा रहा है तो एनएवी उसके कारण ऊपर जा रहा है, वो अलग बात है, लेकिन हाँ expense ratio के कारण थोड़ा बहुत एनएवी कम होता है, जो इतना कम कम होता है कि पता ही नहीं चलेगा आपको। बट हाँ, जो expense ratio डेली बेसिस पे एनएवी से कम होता है, तो इस तरह से चार्ज किया जाता है। ऐसा नहीं कि एक ही बार में पॉइंट फाइव परसेंट या वन परसेंट या टू परसेंट कट कर दिया जाता है, ऐसा होता तो आपको पता चलता। expense ratio से रिलेटेड सेकंड क्वेरी आप लोग का आता है कि रिटर्न्स जो भी मैं शो करता हूँ या फिर वेबसाइट्स पे जो भी रिटर्न्स आते हैं म्यूचुअल फंड स्कीम्स के, उसमें से क्या expense ratio फिर से कटेगा या पहले ही कट चुका है? तो देखिए जो भी रिटर्न्स आता है वो पोस्ट expense ratio आता है, मतलब कि expense ratio पहले ही कट चुका है, उसके बाद वो रिटर्न आता है, तो उससे और भी रिटर्न्स कम नहीं होंगे आपके expense ratio के कारण। आप जान लेते हैं quant के कुछ बड़े schemes के बारे में जिसका expense ratio कम होने जा रहा है। तो active fund, quant active fund का कम होगा, quant मिड कैप फंड का कम होगा, quant large cap, quant value fund, quant multi asset fund और quant मैन्युफैक्चरिंग फंड का, इन सभी का expense ratio कम होगा। यानी अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है quant के फंड्स पे, expense ratio कम हुआ है, तो मोस्टली आपको शायद मेल भी आया होगा इससे रिलेटेड। तो देखिए quant active fund और quant मिड कैप फंड का expense ratio, डायरेक्ट प्लान का expense ratio फिलहाल पॉइंट फाइव वन परसेंट है, जो कि घटकर पॉइंट फोर सेवन परसेंट हो जाएगा। तो अच्छा खासा है, मतलब जो भी घट जाए वो अच्छा है ना, हमारे रिटर्न्स बढ़कर आएंगे। वैल्यू फंड का expense ratio point four one percent से घटकर पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट का होगा। तो इसी तरह का जो भी इलेवन schemes है सभी जगह expense ratio थोड़ा कम किया जा रहा है। quant mutual funds का सबसे बड़ा स्कीम है quant small cap fund, वहां पे expense ratio कम नहीं हो रहा है। बट एनी how quant के ज़्यादातर schemes का expense ratio पहले से ही काफ़ी कम है, उससे भी अगर कम किया जा रहा है तो ओवरऑल ये INVESTORS के लिए काफ़ी अच्छा न्यूज़ है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था मैं फोर पॉइंटर्स बताने जा रहा हूँ quant के बारे में, तो एज अ इन्वेस्टर या फिर फ्यूचर इन्वेस्टर या पोटेंशियल इन्वेस्टर आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए। ध्यान से सुनिए, आपको समझने में मदद मिलेगी quant का इन्वेस्टमेंट स्टाइल कैसा है, इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको किन बातों का पता होना चाहिए। नंबर वन पॉइंट है फ्रंट रनिंग केस। देखिए अभी भी यहाँ पे क्लैरिटी नहीं आया है, ना। सेबी ने सर्च और सीजर ऑपरेशन किया था quant के ऑफिस पे, वहाँ से अभी कोई भी डिटेल नहीं आया, सेबी ने अभी कुछ भी नहीं बोला है। तो ऑफ कोर्स वहाँ पे हमें वेट करना होगा। कुछ नहीं आए तो ऑफ कोर्स सबके लिए अच्छा है, quant एज ए एएमसी अच्छा है, INVESTORS के लिए अच्छा है, बट हाँ, जब तक सेबी के एंड से कोई क्लैरिटी नहीं आता है तब तक इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना होगा कि फ्रंट रनिंग का जांच चल रहा है सेबी के द्वारा। तो ये नंबर वन पॉइंट आपको हमेशा ध्यान में रखना है, फ्यूचर में इससे रिलेटेड कुछ न्यूज़ आ सकता है। सेकंड पॉइंट है कीमैन रिस्क। देखिए, जब भी आप quant mutual fund के फंड मैनेजर्स का डिटेल देखेंगे, इतने सारे schemes हैं लेकिन फंड मैनेजर्स आपको सेम दिखेंगे सभी जगह, वही थ्री फंड मैनेजर्स, अंकित पांडे, वसव सहगल और संजीव शर्मा। संजीव शर्मा तो इनका डेट देखते हैं, डेट पोर्शन को मैनेज करते हैं, दैट्स इट. मतलब और जो यहाँ पे जो मेन पर्सन है वो है इनके फाउंडर और चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर, जो कि डायरेक्टर भी हैं, वो हैं sandeep tandon. तो ऐसा लगता है कई बार कि जो कुछ भी हो रहा है वहाँ पे पूरी तरह से, ऑलमोस्ट पूरी तरह से तो नहीं बोल सकते हैं, फंड मैनेजर्स हैं लेकिन बहुत कम फंड मैनेजर्स हैं, टीम ओवरऑल कोई बहुत बड़ा टीम नहीं है, क्योंकि एएमसी का अगर आप देखें तो एयूएम पहले तो बहुत छोटा था लेकिन अब बड़ा हो गया है ना, अब वन लाख करोड़ के आसपास जाने वाले हैं, तो ऐसा नहीं कि कोई बहुत छोटा एएमसी है। तो पूरी तरह से, ऑलमोस्ट पूरी तरह से डिपेंडेंस सिर्फ ना मिस्टर टंडन पे ऐसा लगता है, सभी कुछ लगता है मोस्टली डिसीजन उनके एंड से ही होता है। तो वो एक कॉज ऑफ कंसर्न हो सकता है, क्योंकि जो दूसरे म्यूचुअल फंड कंपनीज है ना वहाँ पे ऑफकोर्स देखिए सीआईओ ही मोस्टली सभी जगह डिसीजन लेता है, ऑफकोर्स वो बॉस होता है, वो बात बिल्कुल सही है, लेकिन उसके अलावा भी जो दूसरे फंड मैनेजर्स हैं उनका भी काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है। लेकिन यहाँ पे एक बड़ा रिस्क है कि ज़्यादातर जो डिपेंडेंस है वो सिर्फ एक ही आदमी पे है, वहाँ से अगर कुछ गड़बड़ होता है तो पूरे एएमसी लेवल पे प्रॉब्लम आ सकता है। नंबर थर्ड है इनका इन्वेस्टमेंट स्टाइल। देखिए, ग्रोथ स्टाइल है, वैल्यू स्टाइल है, मोमेंटम स्टाइल है, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट स्टाइल्स हैं, इनका कोई भी पर्टिकुलर स्टाइल नहीं है। ये इनका बोलना है कि बेसिस मार्केट कंडीशन ये कॉल लेते हैं। तो इस तरह का जो इन्वेस्टमेंट स्टाइल है वो मोमेंटम होता है मोस्टली। हाँ, बहुत सारी चीज़ें ये बोलेंगे कि ऐसे मैनेज करते हैं, बट हाँ मोस्टली अगर आप देखें जिस तरह का चर्निंग रेशियो होता है इनका, स्टॉक्स का बाय सेल बहुत करते हैं, तो मोमेंटम स्टाइल को ये फॉलो करते हैं। मतलब कि बाय एंड सेल बहुत होगा, जब भी ये नहीं लगेगा कि ओके ये पर्टिकुलर स्टॉक अच्छा करने जा रहा है या फिर कर रहा है तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, देखेंगे नहीं अब परफॉर्मेंस डाउन होने वाला है, इमीडिएटली निकल जाएंगे। इस तरह से मोमेंटम स्टाइल। तो देखिए momentum style of course world wide, India में तो अभी भी रिलेटिवली आप नया बोल सकते हैं, बहुत सारे फंड्स यहाँ नहीं मोमेंटम बेस्ड। वर्ल्ड वाइड अगर देखें तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है, तो परफॉर्मेंस वाइज ऐसा नहीं कि कोई प्रॉब्लम रहा है मोमेंटम स्टाइल ऑफ फंड्स में। लेकिन यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि मोमेंटम स्टाइल वाले जो फंड्स हैं ना, तो जब स्टॉक मार्केट बहुत अच्छा करता है तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन जब गिरेगा तो मार्केट से ज़्यादा गिरेंगे, तो उस समय प्रॉब्लम हो सकता है। और quant का जो परफॉर्मेंस है, देखिए quant को आप एक नया एएमसी बोल सकते हैं, नया म्यूचुअल फंड कंपनी, क्योंकि quant ने 2018 में स्कॉट्स म्यूचुअल फंड को खरीदा था, उसके बाद इन्होंने अपना लाइक काम स्टार्ट किया है। तो उस तरह से रिलेटिवली एक नया एएमसी है और इनका जो परफॉर्मेंस आया है वो कोविड में जब स्टॉक मार्केट गिरा उसके बाद जब अच्छा खासा तेजी आया स्टॉक मार्केट, वहाँ से इनका रिटर्न्स आया। और मोस्टली रिटर्न्स आने का एक बहुत बड़ा रीज़न था ऑफकोर्स रिस्क टेकिंग। बहुत छोटा एएमसी ना, वहाँ पे तो रिस्क का बहुत ज़्यादा ले, क्योंकि नथिंग टू लूज़, इतना छोटा एएमसी था। अगर उस समय का एयूएम्स देखेंगे फंड्स का तो कुछ भी नहीं था, बहुत छोटा, निग्लिजिबल। तो उस समय बहुत रिस्क इन्होंने लिया। तो उस समय आपको पता है आईटी और फार्मा ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, तो वहाँ इनका अच्छा खासा एक्सपोजर था। कोविड के बाद के समय की मैं बात बोला, इमीडिएटली बाद के समय के। उसके अलावा इन्होंने मेटल्स में बहुत बड़ा एक्सपोजर लिया था उस समय। उस समय का अगर आप पोर्टफोलियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा। तो इन सब के कारण इनका रिटर्न्स बहुत ज़्यादा आया था। In fact quant small cap का at one point of time वहाँ पे लास्ट वन ईयर का रिटर्न 200% के आसपास आया था, ह्यूज रिटर्न्स। और ज़्यादातर schemes ने भी 100% के आसपास का रिटर्न दिया था। उसके बाद ना फिर वैल्यू का चला समय, तो इन्होंने पीएसयूज़ में इन्वेस्टमेंट बहुत बढ़ा दिया, वहाँ भी इनका क्लिक किया तो ह्यूज रिटर्न्स। अब इनका अगर पोर्टफोलियो देखेंगे तो पीएसयू रिलेटिवली पहले के मुकाबले बहुत कम कर लिया है इन्होंने, तो फिर से इन्होंने अच्छा खासा चेंज किया अपने पोर्टफोलियोज में। तो देखिए अभी तक तो जो परफॉर्मेंस है बिल्कुल मानना पड़ेगा, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, लेकिन हाँ ना लॉ ऑफ एवरेजेस कैचअप करता है, तो कोई ऐसा मानकर ना चले कि हमेशा ही इस तरह का परफॉर्मेंस आएगा। लेकिन स्टॉक मार्केट अभी बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं कि हमेशा ऐसा करेगा ना, स्टॉक मार्केट भी गिरेगा और कभी-कभी बहुत ज़्यादा गिरता है। उसी तरह से quant mutual fund में भी देखेंगे कि देखिए अभी सिर्फ अप ट्रेंड हमने देखा है, डाउन ट्रेंड नहीं देखा है। जब स्टॉक मार्केट गिरता है, कभी-कभी जब बुरी तरह से गिरेगा तब इन फंड्स का क्या होगा, और उसके बाद जब स्टॉक मार्केट वापस आएगा तो उस समय इन फंड्स का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। तो अभी मोस्टली हमने अप साइकिल देखा है, डाउन साइकिल देखा नहीं है, तो ऑफकोर्स इस बात को भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। नंबर फोर्थ है इनका पोर्टफोलियो ओवरलैप। अगर आप इनके लार्ज कैप का पोर्टफोलियो देखेंगे तो उसमें रिलायंस का एक्सपोजर अबाउट टेन परसेंट का, एचडीएफसी बैंक का एक्सपोजर अबाउट टेन परसेंट का है। इनके स्मॉल कैप का पोर्टफोलियो देखेंगे तो वहाँ भी रिलायंस का एक्सपोजर अबाउट टेन परसेंट का है, एचडीएफसी बैंक का एक्सपोजर अबाउट सेवन परसेंट का है। इनफैक्ट ज़्यादातर schemes में रिलायंस का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, एचडीएफसी बैंक का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा आपको अदानी पावर का अच्छा खासा एक्सपोजर मिल जाएगा, जियो, रिलायंस जियो का अच्छा खासा एक्सपोजर मिल जाएगा, आईआरबी इंफ्रा का अच्छा खासा एक्सपोजर मिल जाएगा, और भी दूसरे स्टॉक्स हैं। तो इनके जो schemes हैं वहाँ पे पोर्टफोलियो ओवरलैप बहुत ज़्यादा है। तो अगर कोई डिसाइड करता भी है कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको ध्यान में रखना है कि एक से ज़्यादा स्कीम सेलेक्ट नहीं करें, क्योंकि सेम स्टॉक्स हैं सभी जगह। तो that's it in this video. Quant mutual fund के schemes बहुत अच्छा रिटर्न जनरेट कर रहे हैं, तो ऑफकोर्स एज ए इन्वेस्टर हम उसका फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन साथ ही हमें पता होना चाहिए कि यहाँ पे क्या-क्या पिटफॉल्स फ्यूचर में आ सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर लाइक एंड शेयर करें। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो कमेंट में ज़रूर मेंशन करें। नेक्स्ट वीडियो जब भी इस टॉपिक से रिलेटेड मैं बनाऊंगा तो उन क्वेरीज को मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा। Thanks lot for watching.